ये है कलाकन मिठाई जो मैंने एक लिटर दूद से बनाया है वो भी 15 से 20 मिनिट में नमस्ते आपका स्वागत है मेरे चैनल PPR इन्फो में तो चलिए अब हम बनाते हैं कलाकन मिठाई हम लेंगे एक कड़ाई उसमें डालेंगे हाफ लिटर दूद अभी हम अपने गैस का फ्लिम हाई रखेंगे जब तक इसमें एक बॉयल नहीं आ जाता जैसे ही इसमें एक बॉयल आ जाएगा हम लोग इसे गैस का फ्लिम लो कर देंगे ये हमारा दो कप मिल्क है इसे हमें उबाल कर हाफ कप मिल्क करना है और जो half liter milk था उसका मैंने ये पनीर बना लिया है अब हम इस पनीर को अच्छे से मिला लेंगे हमें इसे बहुत ही अच्छे से मिलाना है क्योंकि हमारे मुँमें जैसे ये जाए हमें दानेदार लगना चाहिए तो इसे अच्छे से मिलाईए अब हमारा milk भी यहां पर half cup हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे चीनी half cup थोड़ी थोड़ी चीनी डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे चीनी डालने के बाद हम इसे और 5-10 मिनट बॉयल होने देंगे फिर हम इसमें डालेंगे जो हमने पनीर बनाकर रेडी करके रखा था अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे हमें गैस का flame medium रखना है और इसे तब तक मिलाना है जब तक यह जम नहीं जाती आप लोग देख सकते हैं मैंने इस milk को कितना सुखाया है आप लोग भी उसी तरह इसे सुखा लीजे अब मैं बताती हूँ आपको किस किस चीज का ध्यान देना है फर्ष्ट हमारा जो पनीर है उसे अच्छे से मिलाना है अगर यह कलाकन आपका ज़्यादा गीला हो जाता है आप लोगों का कटिंग नहीं होता तो आप लोग इसे गैस में बिठा कर फिर से बॉल कर सकते हैं थैंक यू प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर माई चैनल